हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज हम पढ़ेंगे एडमिशन का लास्ट कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट नंबर टेन, जिसका नाम है एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल। तो एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल को अच्छे से समझने के लिए हम एक एग्जांपल लेने वाले हैं। इस तरीके का एमसीक्यू आपके पेपर में पूछ सकते हैं एग्जाम्पल देके। इसमें क्या दे रखा है कि एक एक्स पार्टनर है और एक वाई पार्टनर है, दोनों की कैपिटल दे रखी है। एक्स की कैपिटल चौबीस हज़ार है और वाई की कैपिटल सोलह हज़ार है। आफ्टर मेकिंग ऑल एडजस्टमेंट ये कैपिटल दे रखी है। आफ्टर मेकिंग ऑल एडजस्टमेंट का मतलब होता है कि जब हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाते हैं तो यहाँ पर जो कैपिटल आती है टू बैलेंस कैरी डाउन करके, ये वो वाली कैपिटल दे रखी है एक्स और वाई की। I hope clear होगा। अब यहाँ पे बता रखा है कि एक जेड पार्टनर एडमिट हो रहा है अपने वन फिफ्थ शेयर्स के लिए, ठीक है। तो अब हम क्या करना है, कैलकुलेट करना है कैपिटल, जेड की कैपिटल। ये नहीं बता रखा, मैंने आपको बताया था ना कि जब नया पार्टनर एडमिट होता है तो वो कैपिटल लेके आता है, लेकिन यहाँ पर नहीं बता रखा है कि जेड कितनी कैपिटल लेके आएगा या कितनी कैपिटल लेके आनी चाहिए। तो हमें निकालना है कि जेड की कैपिटल कैसे निकालेंगे। तो आइए देखते हैं, स्टेप वाइज चलेंगे बिल्कुल आराम से, तो आपको एकदम प्रॉपर तरीके से देखना है। सबसे पहले टोटल कैपिटल निकालेंगे एक्स और वाई की। तो एक्स की कैपिटल चौबीस हज़ार दे रखी थी, वाई की सोलह हज़ार दे रखी थी। जो कैपिटल दे रखी थी आफ्टर मेकिंग ऑल एडजस्टमेंट उसका टोटल कर लो, दोनों की कैपिटल का टोटल चालीस हज़ार आ गया। अब हम टोटल शेयर निकालेंगे एक्स और वाई का। जैसा कि आपको पता है कि तीन पार्टनर्स हैं, एक्स, वाई और जेड। टोटल शेयर होता है वन और उसमें से जेड का वन माइनस वन माइनस कर देते हैं वन बाई फाइव, तो ये आ जाएगा एक्स और वाई का शेयर फोर बाई फाइव। अब हम टोटल कैपिटल निकालेंगे तीनों की, एक्स, वाई और जेड की। तो कैसे निकालेंगे, एक्स और वाई की कैपिटल ले लो, कितनी है फोर्टी थाउजेंड। ये अपने आप में कितनी है, इसका शेयर दे रखा है एक्स और वाई का फोर बाई फाइव, तो इस डिवाइड कर दो फोर बाई फाइव से, तो फाइव ऊपर चला जाएगा, फोर नीचे आ जाएगा। तो ये टोटल कैपिटल निकल गई है पचास हज़ार। इसमें जेड का शेयर निकाल दो, पचास हज़ार में जेड का शेयर है वन बाई फाइव, तो टेन थाउजेंड कैपिटल लेके आनी चाहिए किसको, जेड की कैपिटल टेन थाउजेंड रहेगी। उसके लिए एंट्री पास कर दो आप, bank account debit to Z, ठीक है ना, Z capital account. I hope clear होगा। ये था एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल का टॉपिक। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे नए पार्ट के साथ, रिटायरमेंट एंड डेथ का। I hope clear होगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें, ठीक है। आज के लिए इतना ही।